आपने आज तक ही सुना होगा कि ड्राइफोट सेहक के लिए बेहाँ लावदायक साबित होते हैं जब कि आज हम आपको काबुली यानि सफेट चने से होने वाले वालबों के बारे में जानकारी देंगे जिससे शायद ही आप अंजान होंगे आपको बताते कि चने में प्रोटीन की मात्रा सबसे अधिक पाई जाती है आलगी चने की सब्जी का नाम सुनते ही हमारे मों में पानी आ जाता है लेकिन आपको बता दे कि चना हमारे सरीर के लिए बहतर कोशन तक माना जाता है जिसमें 12-15 ग्राम प्रोटीन मौजूद होता ह है साथ ही आपको भरपूर मात्रा में एनर्जी भी देता है आई आपको बताते हैं चने खाने से आपको क्या क्या हुसाइद होते हैं नमबर वन चने में भरपूर मात्रा में आयरन मौजूर होता है जिससे आप अनहीमिया जैसे खातर नाम दिमारी से पज़े रहते हैं हाल सभी चने में भरपुर मातरा में copper और Magnese कित्ता तो पाय जाती है जिसके सेवन से आपके खून का भाव सही प्रकार से होता है साथ ही इसके सेवन से चाहों का भून हमेशा नौर्मन बना रहता है साथ आपको और एनर्जी मिलती है कापली यानि सफेज चने के सेवन के आप हाई ब्लड प्रेशर को आत्मानी से कंट्रोल कर सकते हैं यह हाई ब्लड प्रेशर के लिए एक बहतर दवा भी मानी जाती है क्योंकि चने में भरपुर माता में पोटेशियम और मैंगनेजिया बहुद होते हैं जो आपके सरीर काशा के चाप हमेशाद कंट्रोल करते हैं और आप आई ब्लड प्रेशर से बचे रहते हैं क्योंकि अगर आप भी मनना चाहते हैं एंकर और बोटर, प्टियो एटिटर, कैमरा मैं या स्कुर्पराइब तो हमेश संपाइब तो हमेश संपाइब तो